भारत में लास्ट माइल डिलिवरी तेजी से हो, ट्रांस्पोर्ट से जुड़ी चुनोतियां समाप्त हो, हमारे मेनुफेक्चरर्स का, हमारे उद्योगों का, समय और पैसा दोनों बचे, उसी प्रकार से हमारा जो एग्रो प्रोड़क्ट है, बिलम के कारण उसकी जो बर्बादी होती है, उससे हम कैसे मुक्ति प्राप्त करें, इन सारे विशों का सबाधान, खोजने का एक निरंतर प्रयास चला है, और उसी का एक स्वरूप है आज, नेशनल लोजिस्टिक पॉलिसी, और मुझे पक्का विश्वास है, कि हमारी इंसारी व्यवस्थाओं में सुधार के लिए, और इस खेत्र में काम करने वाली सरकार की अलग-अलगी काईयों में के बीश्वे भी, एक समन्वे स्थापित होगा, हुलिस्टिक एप्रोच रहेगा, और उसका परणाम, हम जो गती चाहते हैं, उस गती को मिलेगा, और मेरा आप सबसे आगरह है, मुझे यहाने में जो पांच साथ मीट देर हुई उसका कारण था, यहां एक छोटी सी प्रदर्शन ही लगी है, समय अभाव से मैं बहुत बारी किस्ते तो देख नहीं पाया, लेकिस सरसरी नजर से देख रहा था, मेरा आप सबसे आगरह हैं, कि समय निकाल करके 15-20 मिनिट, इसी केंपस में हैं, जुरूर देख करके जाईए, किस प्रकार से टेकनलोजी इस खषेत्र में रोल कर रही हैं, स्पेस टेकनलोजी का हम लोग कैसे उफ्योग कर रहे हैं, और एक साथ सारी चीजों को देखेंगे, तो आप इस खषेत्र में होंगे, तो भी शायद आपको बहुत सी नई चीजें प्राप्त होगी आज हम दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थिववस्ता है क्यों आपको खुशे नहीं है कि देर आए दुरस्ताए होता है कभी कभी क्योंकि चारों तरफ इतनी नेगिटिविटी का भर्मार होता है कि उसमें कभी के वैक्षाईयों को ढूंडने में बड़ा टाइम लगता है और देश बदल रहाए जी एक समय था हम कभूतर उड़ा छोड़ते थे अच्चिता छोड़ते हैं कि वैसे ही थोड़ा होता है लेकिन आज प्राता चीता छोड़ना और शाम को लोजिस्टिक पॉलिसी का कोई मेल तो है ये क्योंकि हम भी चाहते हैं कि लगेज एक जगा से दूसरी जगा पर चीते किस पिड़ सजाए देश उसी तेज गती से आगे बढ़ना चाहता है साथियों मेकिन इंडिया और आत्म निरबर होते भारत की गुंच सिर्फ भारत में नहीं बाहार भी सुनाई दीती है आज भारत एक्सपूर्ट के बड़े लक्ष तैय कर रहा है पहले तो ये तैय करना ही बड़ा कठिन रहता है इतना बड़ा पहले तो इतना था अब एकदम ऐसा लेकिन एक बार ताय हो जाएं तो देश कर भी देता है और लक्षों को पूरा कर रहा है देश आज भारत के मैनिफेक्ट्र इंसेक्टर का सामर्थ एक प्रकार से भारत मैनिफेक्ट्र इन हब के रुप में उभर रहा है इस दुनिया के मन में स्थीर हो रहा है इसकी स्विक्रूति बन रही है जो लोग प्येला इसकिम का ध्यन करेंगों को पता चलेगा विश्वन ने इसको स्विकार कर लिया है जी ऐसे में नेशनल लॉजिस्टिक पालिसी हार क्षेत्र के लिए बहुत ही नई उर्जा लेकर के आई है मैं सभी स्टेक होल्डर्स को व्यापारियों को कारोवारियों को निर्यातकों को देश के किसानों को मैं आज इस महत्वपूर्ण इनिशेटिव के लिए जो उनके लिए बहुत बड़ा एक प्रकार से जड़ी बुट्टी उनके हाट लगने वाली है इसके लिए अनेक अनेक शुक्वामनाई देता हूं बहुत बड़ाई देता हूं हूं